C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है दसवीं कक्षा के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक गुलजार उर्दू भाग दो।
पेश है दसवीं जमात के लिए उर्दू की मुआविन दरसी किताब गुलजार उर्दू।
पुस्तक के बारे में गुलजार उर्दू भाग दो दसवीं कक्षा के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक है, जो ध्वनि पाठ्यपुस्तक के रूप में प्रस्तुत की गई है। इसमें कुल बारह पाठ हैं और पृष्ठों की कुल संख्या निन्यानवे है। प्रत्येक पाठ के साथ लेखक का परिचय भी दिया गया है, साथ ही मश्क यानी अभ्यास भी दिया गया है। अब प्रस्तुत है गुलजार उर्दू भाग दो का ये पाठ।
अफसाना। सफ़ा नंबर एक। अफसाना। तारुफ। अफसाना बीसवीं सदी के आगाज़ की पैदावार है। तेज़ी से बदलते हुए ज़माने का साथ देने वालों के लिए मुख्तसर अफसाना ख़ास कशिश रखता है। अफसाना उस कहानी को कहते हैं जिसमें ज़िंदगी की सच्चाइयों का बयान होता है। नक्कादों ने अफसाने की मुख्तलिफ़ तारीफ़ें बयान की हैं। एक नक्काद ने कहा है कि अफसाना ऐसी नसरी तख्लीक है जो एक ही नशिस्त में पढ़ी जा सके। एक और नक्काद का कौल है कि अफसाने में बुनियादी चीज़ वहदत तासुर है। नक्कादों का ये भी कहना है कि अफसानों के किरदार हमारी ज़िंदगी और तजुर्बों से मुताबिक़त रखते हों। अफसाना यानी कहानी इख्तिसार के साथ ज़िंदगी के किसी अहम गोशे को हमारे सामने पेश करता है। मुख्तसर होने की वजह से वाक़यात में झोल होने के अंदेशे भी कम होते हैं। अफसाना निगार का मुशाहिदा और इंसानी नफ्सियात का मुताला गहरा होता है। उर्दू के अहम अफसाना निगारों में प्रेमचंद, अली अब्बास हुसैनी, सादत हसन मंटो, इस्मत चुग़ताई, राजेंद्र सिंह बेदी, कृष्ण चंद्र, ग़ुलाम अब्बास, क़ुर्रतुलैन हैदर और इंतज़ार हुसैन के नाम लिए जा सकते हैं। उनके बाद नए अफसाना निगारों की एक बड़ी तादाद भी हमारे सामने आ चुकी है। उर्दू की अदबी असनाफ में अफसाने का मर्तबा बहुत बुलंद है। बहुत से उर्दू अफसाने दुनिया की मुख्तलिफ़ ज़बानों में तर्जुमा किए जा चुके हैं। सफ़ा नंबर दो।
अब प्रस्तुत है पहला पाठ।
Munshi Premchand.
तारुफ़ अफसाना निगार Munshi Premchand. Munshi Premchand, पैदाइश 1880, इंतकाल 1936। प्रेमचंद का असली नाम धनपत राय था। वो बनारस के एक छोटे से गाँव में पैदा हुए। उनके वालिद डाक खाने में मुलाजिम थे। इब्तिदाई तालीम गाँव में हुई। उर्दू और फारसी की इब्तिदाई तालीम के बाद एंट्रेंस का इम्तिहान पास किया। प्राइमरी स्कूल में टीचर हो गए। तालीम का सिलसिला जारी रखा और बीए की डिग्री हासिल की। प्रेमचंद को तालिब इल्मी के ज़माने से ही मज़ामीन लिखने का शौक़ था। असरार माबिद के नाम से उनका पहला नॉवेल बनारस के एक रिसाले में शाये होना शुरू हुआ। बाद में वो रिसाला ज़माना के लिए पाबंदी से मज़ामीन और अफसाने लिखने लगे। सन 1908 में उनकी कहानियों का पहला मजमुआ सोज़े वतन के नाम से शाये हुआ, जिसे हुकूमत ने ज़ब्त कर लिया। अब वो प्रेमचंद के कलमी नाम से लिखने लगे। मुल्क में आज़ादी की तहरीक फैल रही थी। प्रेमचंद भी गांधी जी की शख्सियत से मुतासिर हुए। सन 1921 में सरकारी मुलाजमत से इस्तीफ़ा दे दिया। वो कलम के सिपाही बन गए और अपनी तहरीरों को आज़ादी और कौमी तामीर के मकासिद के लिए वक्फ कर दिया। प्रेमचंद के अफसाने और नॉवेल उर्दू अदब का कीमती सरमाया हैं। उन्होंने अदब को मकामी ज़िंदगी, ख़ास तौर पर देहातों के मसाइल का तर्जुमान बना दिया। प्रेमचंद की हकीकत निगारी ज़िंदगी के तजुर्बात व मुशाहिदात का नतीजा है। इसी खुसूसियत ने उन्हें अपने हम उसरों से मुमताज़ कर दिया। उनके अफसाने कौमी, सियासी और समाजी रुझानात के आईनादार हैं। प्रेमचंद ने नॉवेल और अफसानों के अलावा ड्रामे और मज़ामीन भी लिखे। उनके अफसानों के नुमाइंदा मजमुए प्रेम पच्चीसी, प्रेम चालीसा, ज़ादे राह, आखिरी तोहफ़ा और वारदात हैं। नावलों में बेवा, बाज़ार हुस्न, गोशाए आफ़ियत, मैदान अमल, चौगान हस्ती और गौदान बहुत मशहूर हैं।
सफ़ा नंबर तीन। Afsana Gilli Danda. अफसाना निगार Munshi Premchand.
आइए अब सुनते हैं अफसाना निगार Munshi Premchand का Afsana Gilli Danda. हमारे अंग्रेज़ी ख्वां दोस्त चाहे माने या ना माने, मैं तो यही कहूँगा कि gilli danda सब खेलों का राजा है। अब भी जब कभी लड़कों को gilli danda खेलते देखता हूँ तो जी लोट-पोट हो जाता है कि उनके साथ जाकर खेलने लगूं। ना मैदान की ज़रूरत है, न शिंगार्ड, नेट की, न बल्ले की। मज़े से किसी दरख्त की एक शाख काट ली, गिल्ली बनाई और दो आदमी भी आ गए तो खेल शुरू हो गया। विलायती खेलों में सबसे बड़ा ऐब यह है कि इनके सामान महँगे होते हैं। जब तक कम से कम एक रुपया खर्च ना कीजिए, खिलाड़ियों में शुमार नहीं हो सकता। यहाँ gilli danda है कि बगैर हींग फिटकरी के लगे रंग चोखा देता है। लेकिन हम अंग्रेज़ी खेलों पर ऐसे दीवाने हो रहे हैं कि अपनी सब चीज़ों से हमें नफरत सी हो गई है। हमारे स्कूलों में हर एक लड़के से तीन चार रुपए सालाना सिर्फ़ खेल की फ़ीस ली जाती है। किसी को यह नहीं सूझता कि हिंदुस्तानी खेल खिलाएँ जो बगैर पैसे कौड़ी के खेला जाता है। अंग्रेज़ी खेल उनके लिए हैं जिनके पास रुपया है। बेचारे गरीब लड़कों के सर पर फिजूल खर्चियाँ क्यों मढ़ते हो? ठीक है, गिल्ली से आँख फूट जाने का अंदेशा रहता है, तो क्या? क्रिकेट से सर फट जाने का, तिल्ली फट जाने का, टांग टूट जाने का खदशा नहीं रहता? अगर हमारे माथे पर गिल्ली लग जाने का दाग आज तक लगा हुआ है, तो हमारे कई दोस्त ऐसे भी हैं जो बल्ले से घायल होने का सर्टिफिकेट भी रखते हैं। खैर, ये तो अपनी अपनी पसंद है। और बचपन की यादों में gilli danda ही सबसे शीरीं याद है। वो अलस सुबह घर से निकल जाना, वो दरख्तों पर चढ़कर टहनियाँ काटना और गिल्ली डंडे बनाना, वो जोशो खरोश, वो लगन, वो खिलाड़ियों के जमघटे, वो पिदना और पिदाना, वो लड़ाई झगड़े, वो बेतकल्लुफ सादगी जिसमें छूत छात गरीब अमीर की कोई तमीज ना थी, जिसमें अमीराना चोचलों और गुरूर और खुदनुमाई की गुंजाइश ना थी।
वाली साहब चौके पर बैठे रोटियों पर अपना गुस्सा उतार रहे हैं। अम्मा की दौड़ सिर्फ़ दरवाजे तक है, लेकिन उनके ख्याल में मेरा तारीक मुस्तकबिल टूटी हुई किश्ती की तरह डगमगा रहा है और मैं हूँ कि पिदाने में मस्त हूँ। ना नहाने का ख्याल है, न खाने का। गिल्ली है तो जरा सी, मगर इसमें दुनिया भर की मिठास और आशिकों का लुत्फ भरा हुआ है। मेरे हमजोलियों में एक लड़का गया नाम का था। मुझसे दो तीन साल बड़ा होगा। दुबला, लंबा, बंदरों की सी फुर्ती, बंदरों की सी लंबी लंबी उंगलियाँ, बंदरों की झपट। गिल्ली कैसी ही हो, इस तरह झपटता था जिस तरह छिपकली कीड़ों पर लपकती है। मालूम नहीं उसके माँ बाप कौन थे, कहाँ रहता था, क्या खाता था, पर था हमारे गिल्ली क्लब का चैंपियन। जिसकी तरफ़ वो आ जाए, उसकी जीत यकीनी थी। हम सब उसे दूर से आता देखकर उसका इस्तकबाल करते थे और उसे अपना गुइया बना लेते थे।
सफ़ा नंबर चार।
एक दिन मैं और गया दोनों ही खेल रहे थे। मैं पिद रहा था, वो पिदा रहा था। लेकिन अजीब बात है कि पिदाने में हम दिन भर मस्त रह सकते हैं। पिदना एक मिनट भी सहा नहीं जाता। मैंने गला छुड़ाने के लिए वो सब चालें चलीं जो ऐसे मौके पर खिलाफ कानून होते हुए भी काबिल माफ़ी हैं। लेकिन गया अपना दांव लिए बगैर पीछा ना छोड़ता था। मैं घर की तरफ़ भागा। मिन्नत समाजत और खुशामद का कोई असर ना हुआ। गया ने मुझे दौड़कर पकड़ लिया और डंडा तान कर बोला,
ए, मेरा दाव देकर जाओ। पिदाया तो बड़ा बहादुर बनकर। पिदने के वक्त क्यों भागते हो? ए, मेरा दाव देकर जाओ। पिदाया तो बड़ा बहादुर बनकर। पिदने के वक्त क्यों भागते हो?
अच्छा तुम फिर पिदाओ तो मैं दिन भर पिटता रहूँगा।
हाँ, तुम्हें दिन भर पिदना पड़ेगा।
खाने ना जाऊँ, ना पीने।
हाँ, मेरा दाव दिए बगैर कहीं नहीं जा सकते।
अच्छा मैं तुम्हारा गुलाम हूँ।
हाँ, तुम मेरे गुलाम हो।
मैं घर जाता हूँ, देखो तो मेरा क्या कर लोगे?
अरे घर जाओगे कैसे? दिल लगी है क्या? दाव दिया है तो दाव लेंगे।
अच्छा कल मैंने तुम्हें अमरूद खिलाया था, वो रख दो।
वो तो पेट में चला गया।
निकालो पेट से, तुमने क्यों खाया मेरा अमरूद?
अमरूद तुमने दिया था, मैंने खाया। मैं तुमसे मांगने गया था क्या?
जब तक मेरा अमरूद ना दोगे, मैं दांव ना दूँगा। <laughs> मैं समझता था इंसाफ मेरी तरफ़ है।
आखिर मैंने किसी गरज की वजह से ही अमरूद खिलाया होगा। कौन किसी के साथ बेगर्जाना सलूक करता है? भीख तक तो गरज ही के लिए देते हैं। जब गया ने मेरा अमरूद खाया तो फिर उसे मुझसे दांव लेने का क्या हक हासिल है? रिश्वत देकर तो लोग खून छिपा जाते हैं। वो मेरा अमरूद यूँ ही हजम कर जाएगा। अमरूद पैसे के पाँच वाले थे, जो गया के बाप को भी नसीब ना होंगे। ये सरासर बेइंसाफी थी।
सफ़ा नंबर पाँच।
गया ने मुझे अपनी तरफ़ खींचते हुए कहा,
ए, मेरा दाव देकर जाओ, मैं अमरूद समरूद कुछ नहीं जानता।
मुझे इंसाफ का ज़ोर था। हाथ छुड़ाकर भागना चाहता था। वो मुझे जाने ना देता था। मैंने गाली दी। उसने उससे भी सख्त गाली दी। और गाली ही नहीं, एक डंडा भी जमा दिया। मैं रोने लगा। गया मेरे उस हथियार का मुकाबला ना कर सका। भागा। मैंने फ़ौरन आँसू पोछ डाले। डंडे की चोट भूल गया और हंसता हुआ घर पहुँचा। मैं थानेदार का लड़का एक लौंडे के हाथों पिट गया। मुझे उस वक्त भी बेइज्जती का बाइस मालूम हुआ, लेकिन घर में किसी से शिकायत ना की। उन्हीं दिनों वाली साहब का वहाँ से तबादला हो गया। नई दुनिया देखने की खुशी में ऐसा फूला कि अपने हमजोलियों से जुदा होने का बिल्कुल अफसोस ना हुआ। वाली साहब अफसोस करते थे, ये बड़ी आमदनी की जगह थी। अम्मा भी अफसोस करती थी। यहाँ सब चीज़ें सस्ती थीं और मोहल्ले की औरतों से लगाव सा हो गया था। लेकिन मैं मारे खुशी के फूला ना समाता था। लड़कों से शेखी बघा रहा था। वहाँ ऐसे घर थोड़ी ही होते हैं। वहाँ के अंग्रेज़ी स्कूलों में कोई मास्टर अगर लड़कों को पीटे तो उम्र कैद हो जाए। मेरे दोस्तों की हैरत से फटी आँखें और मुताजिब चेहरे साफ़ बतला रहे थे कि मैं उनकी निगाहों में कितना ऊँचा उठ गया हूँ। बच्चों में झूठ को सच बना लेने की वो ताकत होती है जिसे हम जो सच को झूठा बना देते हैं नहीं समझ सकते। दोस्त कह रहे थे,
अरे तुम खुशकिस्मत हो भाई, हमें तो इसी गाँव में जीना भी है और मरना भी है।
बीस साल गुजर गए। मैंने इंजीनियरी पास की है और किसी ज़िले का दौरा करते हुए इसी कस्बे में पहुँचा और डाक बंगले में ठहरा। इस जगह को देखते ही बचपन की इस कद्र दिलकश और शीरीं याद ताज़ा हो उठी कि मैंने छड़ी उठाई और कस्बे की सैर को निकला। आँखें किसी प्यारे मुसाफिर की तरह बचपन के उन मकामात को देखने के लिए बेताब थीं, जिनके साथ कितनी ही यादगारें वाबस्ता थीं। आँखें किसी प्यारे मुसाफिर की तरह बचपन के उन मकामात को देखने के लिए बेताब थीं, जिनके साथ कितनी ही यादगारें वाबस्ता थीं। लेकिन उस मानूस नाम के अलावा वहाँ कोई शनासा नहीं मिला, जहाँ खंडर था। वहाँ पक्के मकानात खड़े थे। जहाँ बरगद का एक पुराना दरख्त था, वहाँ अब एक खूबसूरत बगीचा था। उस जगह की काया पलट हो गई थी। अगर उसके नामो निशान का इल्म ना होता तो मैं उसे पहचान भी ना सकता था। वो पुरानी यादगारें बाहें फैला फैलाकर अपने पुराने दोस्तों के गले लिपटने के लिए बेकरार हो रही थी, मगर वो दुनिया बदल गई थी। जी चाहता था कि इस ज़मीन से लिपट कर रोऊं और कहूँ कि तुम मुझे भूल गईं, लेकिन मेरे दिल में तुम्हारी याद ताज़ा है।
सफ़ा नंबर छः।
अचानक एक खुली जगह में मैंने दो तीन लड़कों को Gilli Danda खेलते देखा। एक लम्हे के लिए मैं अपने आप को बिल्कुल भूल गया कि मैं एक ऊँचा अफसर हूँ। साहबी ठाठ हैं, रौब और इख्तियार के लिबास में हूँ। जाकर एक लड़के से पूछा, क्यों बेटे, यहाँ कोई गया नाम का आदमी रहता है? एक लड़के ने Gilli Danda समेटकर सहमे हुए लहजे में कहा,
हाँ, है तो।
लड़का दौड़ा हुआ गया और जल्द एक पाँच हाथ के काले देव को साथ लिए आता हुआ दिखाई दिया। मैंने दूर से ही पहचान लिया। उसकी तरफ़ लपकना चाहता ही था कि उसके गले से लिपट जाऊँ, मगर कुछ सोच कर रह गया। मैं बोला, कहो, क्या मुझे पहचानते हो?
गया ने झुककर सलाम किया। <laughs> हाँ मालिक, भला पहचानूँगा क्यों नहीं? आप मज़े में रहे? हाँ हाँ बहुत मज़े में हूँ। तुम अपनी कहो। <laughs> डिप्टी साहब का साइज़ हूँ। माता दीन, दुर्गा दोनों डाकिए हो गए हैं। और आप? आ, मैं ज़िले का इंजीनियर हूँ। <laughs> सरकार तो पहले ही बड़े जहीन थे। अच्छा ये बताओ, अब भी Gilli Danda खेलते हो? मैंने गया की तरफ़ सवाल की आँखों से देखा। <laughs> Gilli Danda क्या खेलूँगा सरकार, अब तो पेट के धंधे ही से छुट्टी नहीं मिलती। <laughs> अच्छा आओ आज हम तुम खेलें। तुम पिदाना, हम पिदेंगे। तुम्हारा एक दांव हमारे ऊपर है, वो आज ले लो। गया बड़ी मुश्किल से राज़ी हुआ। वो ठहरा टके का मजदूर, मैं एक बड़ा ऑफिसर। मेरा और उसका क्या जोड़? बेचारा झेंप रहा था, लेकिन मुझे भी कुछ कम झेंप ना थी। इसलिए नहीं कि मैं गया के साथ खेलने जा रहा था, बल्कि लोग इस खेल को अजूबा समझकर उसका तमाशा बना लेंगे और अच्छी खासी भीड़ लग जाएगी। उस भीड़ में वो लुत्फ कहाँ रहेगा? लेकिन खेले बगैर तो रहा नहीं जाता था। आखिर फैसला हुआ, दोनों बस्ती से दूर तन्हाई में जाकर खेलें। वहाँ कौन देखने वाला बैठा होगा? मज़े से खेलेंगे और बचपन की मिठाई को खूब मज़े ले लेकर खाएँगे। मैं गया को लेकर डाक बंगले पर आया और मोटर में बैठकर दोनों मैदान की तरफ़ चले और साथ ही एक कुल्हाड़ी ले ली।
सफ़ा नंबर सात।
मैं मतानत के साथ ये सब कुछ कर रहा था, मगर गया अभी तक मज़ाक समझ रहा था। उसके चेहरे पर खुशी और वलवले का कोई निशान ना था। शायद हम दोनों में जो फ़र्क हो गया था, वो उसे सोचने में महू था। मैंने पूछा, तुम्हें भी हमारी याद आती थी? सच कहना। गया झेंपता हुआ बोला, <laughs> मैं आपको याद करके क्या करता हुजूर? किस लायक हूँ? किस्मत में कुछ दिन आपके साथ खेलना लिखा था, नहीं तो मेरी क्या गिनती।
वो डंडा जो तान कर जमाया था, याद है ना? गया ने शर्माते हुए कहा, <laughs> सरकार, वो लड़कपन था, उसकी याद न दिलाइए। वाह, वो मेरे उन दिनों की सबसे रसीली याद है। तुम्हारे उस डंडे में जो रस था, वो अपना इज़्ज़त और बड़ाई में पाता हूँ, न दौलत में। कुछ ऐसी मिठास थी उसमें कि आज तक उससे मन मीठा होता रहता है। इतनी देर में हम बस्ती से कोई तीन मील निकल आए थे। चारों तरफ़ सन्नाटा था। मगरिब की तरफ़ कोसों भीम ताल फैला हुआ था, जहाँ आकर हम किसी वक्त कमल के फूल तोड़ने जाते थे और उसके झुमके बनाकर कानों में डाल लेते थे। जून की शाम केसर में डूबी चली आ रही थी। मैं लपक कर दरख्त पर चढ़ गया और एक शाख काट लाया। झटपट Gilli Danda बन गया, खेल शुरू हो गया। मैंने राब में गिल्ली रखकर उछाली और गिल्ली गया के सामने से निकल गई। उसने हाथ लपकाया, जैसे मछली पकड़ रहा हो। गिल्ली उसके पीछे जाकर गिरी। ये वही गया था जिसके हाथों में गिल्ली आप ही आप आकर बैठ जाती थी। वो दाहिने बाएँ हो, गिल्ली उसकी हथेली में पहुँचती थी। जैसे गिल्लियों पर जादू करके उसने बस में कर लिया हो। नई गिल्ली, पुरानी गिल्ली, छोटी गिल्ली, बड़ी गिल्ली, नोकदार गिल्ली, सभी उससे मिल जाती थीं। गोया उसके हाथों में मकनातीसी ताकत थी जो गिल्लियों को खींच लेती है। लेकिन आज गिल्लियों को उससे वो मोहब्बत नहीं रही। फिर तो मैंने उसको पिदाना शुरू किया। मैं तरह-तरह के फरेब कर रहा था। मश्क की कमी बेईमानी से पूरी कर रहा था। दांव पूरा होने पर भी डंडा खेले जाता था। हालाँकि कायदे के मुताबिक गया की बारी आनी चाहिए थी। गिल्ली पर जब हल्की चोट पड़ती और वो जरा सी दूर गिर पड़ती तो लपक कर खुद ही उठा लाता और दोबारा टल लगाता। गया ये सारी बेकायदगियाँ देख रहा था और कुछ न बोलता था। गोया उसे तमाम कायदे कवानीन भूल गए हों।
उसका निशाना कितना बेखता था। गिल्ली उससे निकलकर टन से डंडे पर आकर लगती थी। उसके हाथ से छूटकर उसका काम था डंडे से टकरा जाना। लेकिन आज वो गिल्ली डंडे से लगती ही नहीं है। कभी दाहिने जाती है, कभी बाएँ, कभी आगे, कभी पीछे। आध घंटे पिदाने के बाद गिल्ली एक बार डंडे में आ लगी। मैंने धांधली की। हम्म गिल्ली डंडे के बिल्कुल पास से गई है, मगर लगी नहीं।
सफ़ा नंबर आठ।
गया ने किसी किस्म की नाराज़गी का इजहार नहीं किया। <laughs> नहीं लगी होगी, डंडे में लगती तो क्या मैं बेईमानी करता? <laughs> नहीं भैया, भला तुम बेईमानी करोगे? हाँ, बचपन में मजाल थी, मैं ऐसा घपला करके जीता बचता। यही गया मेरी गर्दन पर चढ़ बैठता। लेकिन आज आज मैं उसे कितनी आसानी से धोखा दिए चला जाता था। गधा है, सारी बातें भूल गया। अचानक गिल्ली डंडे में लगी और इतने ज़ोर से लगी जैसे बंदूक छूटी हो। इस सबूत के मुकाबिल मुझे किसी तरह का फरेब चलने का हौसला उस वक्त भी ना हो सका। लेकिन क्यों ना एक बार सच को झूठ बनाने की कोशिश करूँ, मेरा हरज ही क्या है? मान गया तो वाह वाह, वरना दो चार हाथ तो पिदना ही पड़ेगा। अंधेरे का बहाना करके गला छुड़ा लूँगा, फिर कौन दांव देने आता है? गया ने फातिहाना अंदाज से कहा, <laughs> लग गई लग गई, टन से बोली। मैंने अनजान बनने की कोशिश करते हुए कहा, तुमने लगते देखा? अब मैंने तो नहीं देखा। नहीं सरकार, टन से बोली है। और जो किसी ईंट से लग गई हो तो?
सफ़ा नंबर नौ।
मेरे मुँह से यह फुकरा कैसे निकल गया, इस पर मुझे खुद हैरत है। इस सच्चाई को झुटलाना वैसा ही था जैसे दिन को रात कहना। हम दोनों ने गिल्ली को डंडे में ज़ोर से लगते देखा, लेकिन गया ने मेरा कहना मान लिया।
हाँ सरकार, किसी ईंट पर लगी होगी। डंडे में लगती तो इतनी आवाज़ ना आती। मैंने फिर पिदाना शुरू किया, लेकिन इस कदर साफ़ और सही धोखा देने के बाद मुझे गया की सादगी पर रहम आने लगा। इसलिए जब तीसरी बार गिल्ली डंडे पर लगी तो मैंने बड़ी फराख दिली के साथ दांव देना तय कर लिया। गया ने कहा, अब तो अंधेरा हो गया है भैया, कल पर रखो। मैंने सोचा, कल बहुत सा वक्त होगा, यह ना जाने कितनी देर पिदाए, इसलिए इस वक्त तो मामला साफ़ कर लेना अच्छा होगा। अब नहीं नहीं, बहुत उजाला है अभी, तुम अपना दांव ले लो। गिल्ली सूझेगी नहीं सरकार। कोई परवाह नहीं। अब गया ने पिदाना शुरू किया, मगर अब बिल्कुल मश्क नहीं थी। उसने दोबारा टल लगाने का इरादा किया, लेकिन दोनों ही बार वो चूक गया। एक मिनट से कम में वह अपना दांव पूरा कर चुका था। बेचारा घंटा भर पिदा, लेकिन एक मिनट में अपना दांव खो बैठा। मैंने अपनी दिल की वसअत का सबूत दिया। अब एक दांव और ले लो तुम, तुम तो पहले ही हाथ में हार गए। <laughs> नहीं भैया, अब अंधेरा हो गया है। तुम्हारी मश्क छूट गई क्या? कभी खेलते नहीं हो? <laughs> खेलने का वक्त ही नहीं मिलता भैया। हम दोनों मोटर में जा बैठे और चिराग जलते जलते पड़ाव पर जा पहुँचे। गया चलते चलते बोला, <laughs> कल यहाँ Gilli Danda होगा सरकार, सभी पुराने खिलाड़ी खेलेंगे। तुम भी आ जाओ जब तुम्हें फुर्सत हो, मैं सभी खिलाड़ियों को बुला लूँगा। मैंने शाम का वक्त दिया और दूसरे दिन मैच देखने को गया। कोई दस आदमियों की मंडली थी। कई मेरे लड़कपन के साथी निकले, मगर बेशतर नौजवान थे, जिन्हें मैं पहचान न सका। खेल शुरू हुआ। मैं मोटर पर बैठे-बैठे तमाशा देखने लगा। आज गया का खेल और उसकी करामत देखकर मैं दंग रह गया। वो टल लगाता तो गिल्ली आसमान से बातें करती। कल की सी वो झिझक, वो हिचकिचाहट, वो बेदिली आज ना थी। लड़कपन की जो बात थी, आज उसने कमाल की उरूज तक पहुँचा दी थी। कहीं कल उसने मुझे इस तरह पिदाया होता तो मैं ज़रूर रोने लगता।
सफ़ा नंबर दस।
उसके डंडे की चोट खाकर गिल्ली दो सौ गज की खबर लाती थी। पिदने वालों में एक नौजवान ने कुछ बदउनवानी की। उसका दावा था कि मैंने गिल्ली दबोच ली है। गया का कहना था कि उछली है। इस पर दोनों में ताल ठोकने की नौबत आई। नौजवान दब गया। गया का तमतमाता हुआ चेहरा देखकर वो डर गया। मैं खेल में ना था, मगर दूसरों के इस खेल में मुझे वही लड़कपन का लुत्फ आ रहा था जब हम सब कुछ भूल कर खेल में मस्त हो जाते थे। अब मुझे मालूम हुआ कि गया कल मेरे साथ खेला नहीं, बल्कि उसने खेलने का बहाना किया। उसने मुझे रहम के काबिल समझा। मैंने धांधली की, बेईमानियाँ की, लेकिन उसे जरा भी गुस्सा ना आया। इसलिए कि वो खेल ना रहा था, बल्कि मुझे खिला रहा था, मेरा जी देख रहा था। वो पिदा कर मेरा कचूमड़ निकालना नहीं चाहता था, क्योंकि क्योंकि मैं अब एक अफसर हूँ। ये अफसरी मेरे और उसके दरमियान एक दीवार बन गई है। मैं अब उसका लिहाज पा सकता हूँ, अदब पा सकता हूँ, लेकिन लेकिन उसका हमजोली नहीं बन सकता। लड़कपन था, तब मैं उसका साथी था, हम में कोई भेद ना था। ये ओहदा पाकर अब मैं उसके रहम के काबिल हूँ और मुझे अब वो अपना जोड़ नहीं समझता। आज आज वो बड़ा हो गया है और मैं मैं छोटा हो गया हूँ।
प्रेमचंद। मश्क। सवालों के जवाब लिखिए।
सवाल नंबर एक। मुसन्निफ़ ने गिल्ली डंडे को खेलों का राजा किस बुनियाद पर कहा है? सवाल नंबर दो। गया के दावों से बचने के लिए ज़िला इंजीनियर ने कौन कौन सी चाल चली? सवाल नंबर तीन। मुसन्निफ़ को ये एहसास क्यों कर हुआ कि गया उससे जानबूझकर हार रहा था?
सवाल नंबर चार, अगर आप गया की जगह होते तो आपका रवैया कैसा होता?
इसी के साथ ही ये सबक खत्म हुआ।
गुलजार उर्दू भाग दो का पहला पाठ यहाँ समाप्त हुआ। इसके बाद पाठ दो आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T.